Example 12.4 चलिए भी इसको भी फटाफट से समझ लेते हैं क्या है कैसे हैं So example 12.4 says that the potential difference between the terminals of an electric heater एक electrical heater use कर रहे हैं जो 60V potential difference के उपर चल रहा है When it draws a current of 4A और उसी वक्त हमने emitter भी circuit में लगाया हुआ है और हमें पता चलता है कि वो electric heater 4A current flow बहा रहा है उतना बच रहा है resistance खाने के बाद So what current will the heater draw if the potential difference is increased to 120V अगर वही electric heater 60V की जगह पे 120V पे हम चलाएं तो current flow के उपर क्या फरक पड़ेगा हमें देखना है यहाँ पे एक चीज़ पे मैं आपका ध्यान लाना चाहूँगा कि यह जो line है ना इस line को मैं या कोई भी teacher बहुत अच्छे से बदल सकता है और पूरा solution change हो जाएगा यहाँ पे यह पूछ रहे हैं और अगर इसी 2 की जगह पे मैं बाई लगा दू तो पूरा मतलब ही change हो जाएगा यहाँ पे यह line जो फिलाले नों ने use की हुई है उसका मतलब है 60V है और हम 120V पे चेक कर रहे हैं अगर यहाँ पे 2 की जगह पे मैं बाई यूज कर दू तो 60 प्लस 120 टोटल 180V हो जाएगा यह mathematics में आपने 8 standard 9 standard में यूज किया होगा कि बाई यूज किया तो addition हो जाता है जबकि 2 and terminal दिखाता है कि इतना ही बढ़ रहा है तो यह चीज मैं चाहता हूँ कि आप ध्यान दे तो फिर से हम circuit बना लेते हैं पहली condition है 60V बैटरी लगाई हुई है यहाँ पे दो cell यूज ना करें एक ही cell यूज करें और यहाँ पे emitter है emitter में भी reading 4A ही दिखाएगी तो अभी same formula V is equal to IR हम use करेंगे पहली condition में V हमारे पास है 60V जबकि I हमारे पास है 4A तो resistance कितना होगा हम देख लेते हैं तो potential difference दिया है 60V, current दिया है 4A, ohms लोग के according V is equal to IR है, R को हमें formula maker बनाना है so V upon I हो गया, V is equal to 60V, we are writing it down, I is equal to 4A, so 415s are 60 so resistance यहाँ पे जो है, वो 15 ohm होगा, 15 ohm होगा, तो यहाँ पे पहली condition जब हम 60V use कर रहे हैं तब resistance 15 ohm है, अभी हम यहाँ पे voltage बढ़ाने जा रहे हैं, तो condition अलग से हो जाती है अभी इस condition में 60V थे, अभी हम उसको exactly double कर रहे हैं तो यहाँ पे 120V हो गया, अभी current कितना बहेगा हमें पता नहीं है, क्योंकि current की condition यहाँ पे दी गई नहीं है पूछ रहे हैं, what current will heat a drop, अभी current कितना बहेगा वो हमें देखना है तो voltage दे दिया गया है, resistance दे दिया गया है, हमें ampere मतलब की current निकालना है same formula लगेगा, V is equal to I, R, I को formula बनाएंगे, तो बन जाएगा V upon R voltage यहाँ पे हम बढ़ा रहे हैं, 120V, जबकि resistance हमारा 15Ω है, resistance कभी change नहीं हो सकता एक condition में एक ही रहेगा, तो यहाँ पे अभी 8A current बचेगा उसका मतलब यह है, कि इसमें 4A बह रहा था, अभी वो double हो जा रहा है, 8A तो आप इसमें से भी निशकर्ष निकाल सकते हो, कि voltage अगर double कर दिया, तो current भी double हो रहा है वैसे ही, resistance तो same to same ही रहा है, यहाँ पे voltage, current और resistance के बीच में हर जगह, हर problem में आपको relation चेक करते रहना है आपके लिए ताकि आप electric व्यावहार को बहुत ही अच्छे से समझ पाए और basic concept आपका मजबूत हो तो यहाँ पे इसे के साथ यह problem भी खतम होता है, अभी हम आगे बढ़ेंगे next problem के लिए which is a example 12.5